नमस्कार, NEXT9NEWS देख रही हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी को लेकर। बता दें कि राहुल गांधी की मुश्किलें लगातार बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं। जहां एक ओर चुनाव हो रहे हैं तो वहीं दूसरी ओर ModiSurname मामले में राहुल गांधी की मुश्किलें और ज्यादा बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं। राहुल गांधी को अब तक उम्मीद थी कि गुजरात हाईकोर्ट ने भले ही उनके समर्थन में फैसला ना सुनाया हो, लेकिन सुप्रीम कोर्ट उन्हें राहत देने का काम करता हुआ जरूर दिखाई दे सकता है। लेकिन आज जिस तरह से राहुल गांधी को एक और बड़ा झटका कल यहां पर लगता हुआ दिखाई दिया, सुप्रीम कोर्ट में पहुंच चुके थे पूर्णेश मोदी। पूर्णेश मोदी वही शख्स हैं जिन्होंने राहुल गांधी के खिलाफ मोदी उपनाम को लेकर मानहानि का मुकदमा दर्ज कराया है और उसी के चलते राहुल गांधी को न केवल दो साल की सजा हुई बल्कि उनकी सांसदी को भी रद्द कर दिया गया। इसके चलते राहुल गांधी को सरकारी बंगला खाली करना पड़ा। राहुल गांधी आठ साल के लिए चुनाव भी नहीं लड़ पाएंगे और इसका भुगतान साल दो हज़ार चौबीस में कांग्रेस पार्टी करती हुई दिखाई सक-, दे सकती है। इसे लेकर कांग्रेस पार्टी ने अपनी नाराजगी को भी जाहिर किया। कल देश भर में कांग्रेस पार्टी ने मौन सत्याग्रह का आह्वान किया, जिसके बाद दावा किया जा रहा है कि क्या अब इस मामले में कोई बड़ा कदम उठाया जा सकता है, क्या राहुल गांधी को लेकर के कोई फैसला सुनाया जा सकता है। वहीं आपको बता दें कि राहुल गांधी के खिलाफ पूर्णेश मोदी ने सुप्रीम कोर्ट में एक एडवोकेट दावा किया, दाखिल किया है। इसके मुताबिक एक पक्ष की सिर्फ सुनवाई पर सुप्रीम कोर्ट अपना फैसला ना सुनाए, दोनों पक्षों की सुनवाई हो और उसके बाद फैसला सुनाया जाए। साथ ही यहां पर पूर्णेश मोदी ने सुप्रीम कोर्ट से यह भी गुहार की कि अगर इस मामले में सुप्रीम कोर्ट में राहुल गांधी या फिर उनके वकील पेश नहीं होते हैं तो फिर supreme court Gujarat high court और सूरत डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के फैसले पर ही मुहर लगा दे। यानी कि सीधे-सीधे राहुल गांधी को इस मामले में पूरी तरह से घेरने की कोशिश की जा रही है। वहीं दूसरी ओर जिस तरह से अब कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के खिलाफ भी सौ करोड़ का मानहानि का मुकदमा पंजाब के संगरूर कोर्ट में चल रहा है। यहां पर कांग्रेसियों का साफ तौर पर दावा है कि अब विपक्ष को तोड़ने की ये बीजेपी की साजिश है। कल भी जिस तरह से देश भर में प्रदर्शन किया गया कांग्रेस पार्टी की तरफ से, उसके बाद भी यही कहा गया कि अब उनकी मांग है कि राहुल गांधी के ModiSurname मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट उनके हक में फैसला सुनाए। गुजरात हाईकोर्ट के फैसले को साफ तौर पर कांग्रेस ने बीजेपी की साजिश बताया और अब सवाल लगातार ये उठ रहा है कि राहुल गांधी की गिरफ्तारी की जो बात अब की जा रही है कि राहुल गांधी को अब गिरफ्तार किया जा सकता है, क्या वो सच होता हुआ दिखाई देगा या फिर कल जो कांग्रेस ने देश भर में विरोध प्रदर्शन किया उसके बाद राहुल गांधी को कोई बड़ी खुशखबरी यहां पर मिल सकती है? क्या सुप्रीम कोर्ट उन्हें राहत देने का काम कर सकता है? क्या यहां पर लोकसभा स्पीकर ओम बिरला उन्हें कोई यहाँ पर कह सकते हैं राहत देने का काम करते हुए दिखाई देंगे। इन तमाम मुद्दों को लेकर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें और बाकी ऐसी खबरों के लिए आप सभी देखते रहिए NEXT9NEWS। नमस्कार।